हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज हम Number के विषय में जानेंगे। Number मीन्स वचन, जिनका इंग्लिश में बहुत बड़ा योगदान होता है। ये नाउन्स में आते हैं। नाउन्स की वीडियो हमने आपके लिए बना दी है। नाउन के सारे कॉन्सेप्ट को हमने क्लियर कर दिया है। यदि आपने नाउन की वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल पर देख लें, या मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। हमने टाइम और Tense के कॉन्सेप्ट को भी बारीकी से समझाया है, उसे भी आप देख लें। और हमने एक वीडियो Tense के ऊपर भी बनाई है। Tense किसे कहते हैं, Tense क्या होता है, आप उसे भी देख लें। मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक कर लें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो को वॉच करने के बाद आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी, और हमें सजेस्ट करें कि आगे हम किस टॉपिक पर वीडियो बनाएं। ठीक है, तो शुरू करते हैं। Number मीन्स वचन। आज हम इसकी बारीकी को समझेंगे। नंबर्स का मतलब वचन होता है। हम इसकी पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। If a noun tells about one or more than one is called number. Means जो एक या एक से अधिक के बारे में बताए उसे Number या वचन कहते हैं। जैसे ए बॉय, बॉय एक है, बॉयज ये एक से ज्यादा हो गए। जैसे ए गर्ल, गर्ल्स एक से ज्यादा। ए पेन, पेन्स एक से ज्यादा पेन्स। ए बॉक्स, बॉक्सेस मतलब मीन्स एक से ज्यादा बॉक्सेस।
फ्रेंड्स, तो अब हम काइंड्स ऑफ Number समझेंगे।
तो Number के टू काइंड्स होते हैं। Number वन सिंगुलर Number और number two plural number. Singular number को समझेंगे। सिंगुलर Number मीन्स एक वचन। इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। If a noun tells about only one, it is called singular number. यदि एक नाउन हमें केवल एक के विषय में बताता है तो यह सिंगुलर Number कहलाता है, मीन्स सिंगुलर वचन कहलाता है। जैसे एक गर्ल एक लड़की, ए बॉय एक लड़का, ए मैन एक आदमी। अब देखते हैं plural number. Plural number means बहुवचन। If a noun tells about more than one, it is called plural number. Means जिस नाउन से हमें एक से अधिक के विषय में पता लगता है उसे हम प्लूरल Number मीन्स बहुवचन कहते हैं। जैसे girls, boys, man, women etcetera, ये सारे के सारे प्लूरल्स हैं, मीन्स एक से ज्यादा हैं। जो एक होता है उसे हम एक वचन कहते हैं। एक से ज्यादा होने पर चाहे वो कितने भी हो, मीन्स एक से ज्यादा होने चाहिए, एक से ज्यादा वो कितने भी हो, दो हो, चार हो, दस हो, पचास हो, हजार हो, कितने भी हो, वो सब प्लूरल में आते हैं। इनके बहुत सारे रूल्स हैं, तो हम वन बाय वन एक एक करके सारे रूल्सों को बारीकी से देखेंगे। आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि सारे आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। हो सकता है आपको कुछ रूल्स पता हो और आप अच्छे से जानते भी हों, लेकिन मैं विश्वास दिलाता हूं इस वीडियो में कुछ ऐसे भी कॉन्सेप्ट्स आएंगे जिनके विषय में शायद आपको पता नहीं होगा, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो रूल फर्स्ट, जनरली किसी भी नाउन के लास्ट में, कोई भी नाउन है उसके लास्ट में एस जोड़कर हम प्लूरल बनाते हैं। फैन का fans, boy boys, girl girls, horse horses, friend friends. Means हमने एक वचन को बहुवचन में कन्वर्ट किया, केवल एस लगा करके हमारे प्लूरल बन गए, अर्थात बहुवचन बन गए। रूल सेकंड देख लेते हैं। यदि किसी सिंगुलर कॉमन नाउन का last letter S, double S means S S, S H, C H, C H वो जिस साउंड चे निकले वो वाला सी एच, एक्स, जेड हो तो ई एस जोड़कर, किसमें ये जोड़कर, लास्ट लेटर में प्लूरल बनाते हैं या बनाया जाता है।
जिन स्टूडेंट्स को कॉमन नाउन के विषय में नहीं पता हो तो हमने कॉमन नाउन को नाउन के टॉपिक में बहुत ही अच्छे से समझाया है, आप हमारी वो वीडियो देख लें या फिर मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से देख लें। ठीक,
मैं बता देता हूं, कॉमन नाउन मीन्स जातिवाचक संज्ञा होती है जो पूरी जाति को इंडिकेट करती है। जैसे बस, एस आ रहा है, बसेस, ई एस जुड़ गई, क्लास डबल एस है, Classes ई एस जोड़ दी, बुश एस एच है, बुशेस ई एस जोड़ दी, मैच सी एच आ रहा, चे वर्ड आ रहा, ध्यान दें सी एच का चे साउंड निकल रहा है, matches, tax taxes, topaz topaz, quiz quiz. Next rule देख लेते हैं, ये आपकी समझ में आ गया होगा। जो लास्ट लेटर है इन सब में जो हमने बताया था रूल्स में वो सब हैं S, double S, S H, C H, X, Z, ये सारे के सारे जो हमने अभी बताए थे वो सारे के सारे वर्ड हैं और उनमें ई एस जोड़ा जाता है। रूल Number थ्री देखते हैं। यदि किसी सिंगुलर कॉमन नाउन का लास्ट लेटर वाई हो और वाई के पहले कंसोनेंट हो, ध्यान दें वाई के पहले कंसोनेंट हो तो वाई को हटाकर आई ई एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे लेडी, वाई आ रहा है, उससे पहले कंसोनेंट है, लेडीज, वाई हटाया, आई ई एस जोड़ दिया। बेबी, बेबीज, अर्थात वाई है, वाई से पहले कंसोनेंट है तो कंसोनेंट के बाद वाई को हटाया और आई ई एस जोड़ दिया। ठीक है, army, armies, duty, duties, fly, flies, salary, salaries, story, stories. ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया रूल। नेक्स्ट, रूल Number फोर, लेकिन यदि किसी सिंगुलर कॉमन नाउन का लास्ट लेटर वाई हो और वाई के पहले वॉवेल हो, ध्यान दें वहां कंसोनेंट था और यहां वॉवेल है, वॉवेल हो तो सिर्फ एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है, एस नहीं लगाते। कब? जबकि लास्ट लेटर से पहले, अर्थात लास्ट लेटर वाई से पहले वॉवेल हो तो केवल एस जोड़ते हैं। जैसे प्ले, तो ए आ रहा है वाई से पहले इसलिए प्लेज। टॉय, वाई से पहले ओ है वॉवेल है, टॉयज। वैली, वाई से पहले ई है वॉवेल है, valleys. Ray rays, donkey donkeys, key keys, day days. ठीक है, उम्मीद है ये रूल आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, रूल Number फाइव, यदि किसी सिंगुलर कॉमन नाउन का लास्ट लेटर सी एच हो और उस सी एच का साउंड अर्थात उच्चारण के निकले तो उसमें एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे monarch, M O N A R C H, monarch. Monarch क्या? मोनार्क का मीन्स होता है सम्राट, क्या वर्ड निकल रहा है इसलिए मोनार्क्स। इसी तरह स्टोमक, जो पेट होता है, स्टोमक्स। दोस्तों इससे पहले हमने सी एच का साउंड का बताया था, यदि सी एच साउंड निकलता है तो ई एस जोड़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट रूल देख लेते हैं, रूल Number सिक्स, यदि किसी सिंगुलर कॉमन नाउन का लास्ट लेटर ओ हो, ध्यान दें ओ हो और ओ के पहले कंसोनेंट हो तो ई एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। जैसे पटेटो, पटेटो में ओ लास्ट में है और ओ से पहले कंसोनेंट है टी, तो इसलिए क्या जोड़ेंगे? E S, पटेटोज। बफेलो वही कंडीशन है, बफेलोज। नीग्रो नीग्रोज। मैंगो वही कंडीशन है, लास्ट में ओ है उससे पहले कंसोनेंट है, mangoes. Hero heroes. Motto mottos, motto का मीन्स होता है कहावत। ठीक है, रूल Number सेवन, कुछ ऐसे सिंगुलर कॉमन नाउन्स हैं जिनके लास्ट में ओ रहता है और ओ के पहले कंसोनेंट भी रहता है, लेकिन सिर्फ एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। ये हमारे किस में आ गए? अपवाद में। ठीक है, कुछ अपवाद भी तो होते हैं ना, तो अपवाद में आ गए। जैसे कि फोटो, देखो ओ है लास्ट में, उससे पहले कंसोनेंट भी है, लेकिन इसमें हम केवल एस जोड़ेंगे, ई एस नहीं जोड़ेंगे। ये आपको याद कर लेने हैं, अर्थात रट लेने हैं। Photo photos, kilo kilos, solo solos, piano pianos, commando commandos, quarto quartos. Quarto, quarto का मीन्स होता है चार तह किए हुए कागज पर छपी कोई भी पुस्तक।
नोट कर लें अब इसे, नोट है, कुछ ऐसे सिंगुलर कॉमन नाउन्स हैं जिनके लास्ट में ओ रहता है और ओ के पहले कंसोनेंट भी रहता है, लेकिन इनका प्लूरल एस या ई एस जोड़कर बनाया जाता है। देख लेना, अपवाद है, ध्यान से देख लेना, ये ज्यादातर Exams में आते हैं, ऐसे ही ज्यादातर पूछे जाते हैं Exams में, इसलिए इनको बारीकी से देख लें। जैसे कार्गो, कार्गोज, इसमें एस भी लगा देते हैं और ई एस भी लगाते हैं, एस और ई एस दोनों ही सही होते हैं। और कार्गो का मीन्स होता है जहाज पर लदा हुआ माल। अब है लेसो, लेसो में भी एस या ई एस दोनों लगा सकते हैं हम, दोनों ही सही हैं, अर्थात प्रचलित हैं। तो लेसो, लेसोज, लेसोज दोनों लगा सकते हैं, दोनों को साउंड एक ही है। और लेसो का मीन्स होता है फंदा डालकर पकड़ने का रस्सा। नेक्स्ट है पोर्टिको, पोर्टिको इसमें भी एस या एस दोनों लगा सकते हैं, दोनों प्रचलन में है पोर्टिकोज, ठीक है। तो इसका मतलब होता है द्वार मंडप, मतलब मंडप जो बनाया जाता है द्वार पे, उसे बोलते हैं। अब रूल Number 8 देख लेते हैं। यदि किसी सिंगुलर कॉमन नाउन का लास्ट लेटर ओ हो और ओ के पहले वॉवेल हो तो सिर्फ एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। समझ लेना, ओ हो लास्ट में और ओ से भी पहले कोई वॉवेल हो तो लास्ट में क्या जोड़ा जाता है, केवल एस जोड़ा जाता है। ये ध्यान देने की बात है। जैसे कि बम्बू, बम्बू का बम्बूज, जैसे कुकू, कुकूज, ठीक है, ratio, ratios, studio, studios, video, videos, radio, radios. इन सब का लास्ट का लेटर है, लास्ट लेटर ओ है, लेकिन ओ से पहले कोई ना कोई वोवेल है, इसलिए इन सब में एस लगा। नेक्स्ट रूल देख लेते हैं। यदि किसी सिंगुलर कॉमन नाउन का last letter F, F E हो तो एफ और एफ ई को हटाकर वी ई एस जोड़कर प्लूरल बनाते हैं या प्लूरल बनाया जाता है। जैसे calf, calves, wife, wives, thief, thieves, loaf, loaves, life, lives, leaf, leaves, wolf, wolves. इन सब के लास्ट में एफ है या एफ ई है, तो इस एफ और एफ ई को हटा करके हमने इनकी जगह पर वी ई एस रखा है, ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट रूल है आपका 10। कुछ ऐसे सिंगुलर नाउन्स हैं जिनके लास्ट में एफ, डबल एफ और एफ ई रहते हैं, लेकिन सिर्फ एस जोड़कर प्लूरल बनाया जाता है। तो साथ के साथ हम अपवाद भी आपको बता रहे हैं, इसलिए जो अपवाद हैं उन्हें भी ध्यानपूर्वक देखें, अर्थात उन्हें तो रट लें तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। जैसे चीफ, तो चीफ्स, देखो इसमें ई और एफ है, लेकिन फिर भी क्या लगाया हमने, एस लगाया। Belief, beliefs, cliff, cliffs, dwarf, dwarfs, grief, griefs, scarf, scarfs, gulf, gulfs, handkerchief, Handkerchiefs, hoof, hoofs, roof, roofs, proof, proofs, mischief, mischiefs. अब इन वर्ड की हिंदी देख लेते हैं। चीफ का मीन्स होता है प्रधान अर्थात मुख्य। बिलीफ, बिलीफ का मीन्स होता है विश्वास। क्लिफ, क्लिफ का मीन्स होता है चट्टान। ड्वार्फ, ड्वार्फ का मीन्स होता है बौना। ग्रीफ, ग्रीफ का मीन्स होता है शोक। स्कार्फ, स्कार्फ का मीन्स होता है गुलबंद, जिसे कि स्कार्फ गर्ल्स बांध लेती हैं मोस्टली। गुल्फ, गुल्फ का मतलब होता है खाड़ी। और हैंकरचीफ आप जानते ही हैं, रुमाल। हुप, हुप का मीन्स होता है खुर। रूफ, छत। प्रूफ, प्रमाण। मिसचीफ, संकट या फिर क्षति। ठीक है, नेक्स्ट और देख लेते हैं कुछ वर्ड। मैं सारे वर्ड बता देता हूं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसे कि आपका है पुफ, पुफ, पुफ का पुफ्स बनेगा और पुफ का मतलब होता है हवा का झोंका का या धुएं या भाप का, भाप की फूंक। नेक्स्ट आपका रीफ, रीफ का रीफ्स बन जाएगा। रीफ का मीन्स होता है चट्टान का वह भाग जो समुद्र में पानी के समीप हो, जहां पानी हो उसके समीप चट्टान का भाग हो, उसे बोलते हैं हम रीफ। फिर है स्टाफ, स्टाफ जानते ही हैं, किसी का भी स्टाफ हो सकता है, उसे स्टाफ्स बनाते हैं। ठीक है, स्टाफ का स्टाफ ही होता है, किसी का भी स्टाफ हो सकता है। स्टफ, स्टफ का स्टफ्स, तो स्टफ का मीन्स होता है सामग्री या पदार्थ। टर्फ, इसे टर्फ भी बोल देते हैं, टर्फ भी बोल देते हैं। तो टर्फ्स ये घास का मैदान और घुड़दौड़ का मैदान। अब है वार्फ, वार्फ्स, वार्फ का मीन्स होता है घाट। अब है स्ट्राइफ, स्ट्राइफ का मीन्स होता है कलह या विरोध, तो इसका बन जाएगा स्ट्राइफ्स। कैफे, ठीक है, कैफे का कैफेज बन जाएगा, कैफेज। सेफ, सेफ का सेफ्स। अब मैं आपको बता दूं, हुप, स्कार्फ, वार्फ, स्टाफ, इन वर्ड्स में एस या वी ई एस दोनों लग सकता है, अर्थात दोनों प्रचलित हैं। जैसे हुप्स या फिर हुप्स, एस भी लग सकता है और वी ई एस दोनों सही हैं। जैसे कि वार्फ्स में एस लगाया हमने और इसमें एफ को हटा करके वी ई एस भी लगा सकते हैं, तो ये भी सही माना जाता है। स्टाफ्स में स्टाफ्स, अर्थात ये भी वी ई एस लगकर भी सही हो जाता है, लेकिन एस वाले अधिक प्रचलित हैं, जिनमें एस लग रहा वो ज्यादा प्रचलित हैं, लेकिन सही वी ई एस लगाकर भी हो जाते हैं।